Hello Friends, आज हम pattern के ऊपर या इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर के ऊपर दूसरा video लेकर आए हैं, जिसमें आप जानेंगे कि बीच में कोई नंबर छूटा रहता है, कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और ये हमारा दूसरा video है। इस पर मैंने एक video इसलिए बनाया कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में आपको दो तीन नंबर जरूर दिलवाएगा। Hello Friends, मेरा नाम Anil Singh Rajpoot है, मैं sagar madhyapradesh का रहने वाला हूँ। मैं पिछले आठ साल से कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूँ और इन आठ सालों के दौरान मैंने English, Hindi, reasoning, maths अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाए हैं। फिलहाल मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से maths का कंटेंट लेकर आया हूँ और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर maths पढ़ाता हूँ। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है pattern टू, ये सेकंड video है। तो ध्यान से देखिए, कुछ क्वेश्चन आपके सामने लिखे हुए हैं। जैसे सबसे पहले क्वेश्चन में तीन सर्किल बने हुए हैं, तो यहाँ का आंसर आपसे क्वेश्चन पूछा है। तो अगर आप इन नंबर को ध्यान से देखो ना, तो पच्चीस किसका वर्ग होता है? पाँच का, यहाँ से पाँच निकला। एक किसका होता है? एक का। इक्यासी किसका होता है? नौ का वर्ग। सोलह किसका होता है? चार का वर्ग। अगर आप इन सबों को जोड़ दो तो देखना, चार और पाँच नौ, नौ और एक दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस का वर्ग कितना आ गया? तीन सौ इकसठ। चौंसठ किसका वर्ग होता है? आठ का। चार किसका होता है? दो का। सोलह किसका होता है? चार का। नौ किसका होता है? तीन का। जोड़ दो, आठ दो दस, चार चौदह, तीन सत्रह, सत्रह का वर्ग कितना हो गया? दो सौ नवासी। एक, एक का वर्ग होता है नौ, तीन का वर्ग होता है इक्यासी, नौ का होता है पच्चीस, पाँच का होता है। सबको जोड़ दो, एक और तीन चार और नौ तेरह, तेरह और पाँच अठारह, अठारह का वर्ग कितना होगा? तीन सौ चौबीस। तो आप समझ गए होंगे कि वर्ग की कितनी इंपॉर्टेंस है, कितने क्वेश्चन वर्ग पर आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या हुआ है, ये नौ कैसे आया है ये हमें सोचना है। तो अगर मैं बारह और पाँच जोड़ दूं तो बारह और पाँच सत्रह, छः और दो जोड़ दूं तो छः और दो आठ, और सत्रह में से आठ घटा दूं तो कितना आ गया? नौ। यहाँ पर देखो, दस और आठ अठारह, चार और छः दस, अठारह में से दस घटा दूं तब कितना आ गया? आठ। सात और तीन दस माइनस चार और एक पाँच, दस में से पाँच घटा दिए तो कितना आ गया? पाँच। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा पाँच। आप मेरी स्पीड पर मत जाइए, आप तो तरीके समझिए कि किन किन तरीकों से एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, कि मैंने इनको जोड़ा, इनको जोड़ा, माइनस किया, या फिर वर्ग पर कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, तो देखो सात तीन दस, दो बारह और एक तेरह, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर है ना। पाँच तीन आठ, दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, छः पाँच ग्यारह, चार पंद्रह और एक सोलह, सोलह का वर्ग, सोलह का वर्ग कितना हो जाएगा? दो सौ छप्पन। यहाँ पर देखो तो देखो अड़तालीस कैसे आया, मुझे लग रहा है मैं चारों तरफ गुणा करके देखूं क्या, चार तिया बारह दूनी चौबीस दूनी अड़तालीस, चार दूनी आठ दूनी सोलह तिया अड़तालीस, तीन दूनी छः दूनी बारह चौको अड़तालीस, कुछ भी करो कितना आएगा? अड़तालीस।
चार दूनी आठ छिंग अड़तालीस, अट्ठे तीन सौ चौरासी, है ना। इसका जब सबका गुणनफल अड़तालीस आ रहा है तो इसका डेफिनेटली तीन सौ चौरासी आएगा। आठ छिंग अड़तालीस, अड़तालीस दूनी छियानवे, छियानवे चौको तीन सौ चौरासी, आठ चौको बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ छक्के तीन सौ चौरासी, किसी भी तरीके से कर लो। तीन दूनी छः, छः चौको चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, तो इसके ऑप्शन में शायद लिखना भूल गया तो इसका आंसर आ जाएगा अड़तालीस। तीन दूनी छः दूनी बारह चौको अड़तालीस, चार तिया बारह दूनी चौबीस दूनी अड़तालीस, दो चौको आठ, तीन दूनी छः, आठ छः अड़तालीस, कुछ भी करो आंसर फोर्टी एट आएगा। यहाँ पर देखो ये तो बहुत ही सिंपल सवाल है, पाँच में चार जोड़ा नौ, पाँच चौको बीस, नौ में चार जोड़ा तेरह, नौ चौको छत्तीस, तो छत्तीस इज द राइट आंसर. अब देखो बारह चौदह चौरासी, नौ अठारह इक्यासी, ग्यारह क्वेश्चन मार्क एट्टी एट, ये आपके सामने ऑप्शन रहे। अब वो पूछ रहा है कि बताओ इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो बारह सत्ते कितना होता है मेरे भाई, बारह सत्ते चौरासी होता है, और चौदह का आधा सात हो सकता है, नौ ही नाम कितना होता है इक्यासी, अठारह का आधा नौ हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसी संख्या सोचो कि उसका आधा करके ग्यारह से गुणा करने पर अट्ठासी आ जाए। यहाँ पर मेरे भाई संख्या आएगी सोलह, सोलह का आधा आठ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी। तो कुल मिलाकर ये चैप्टर पढ़ने के बाद आपको समझ में आ रही होगी कि आपको पहाड़ा टेबल आना कितना इंपॉर्टेंट है, स्क्वायर क्यूब वर्ग घन आने कितने इंपॉर्टेंट है, उसके बिना आपसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं बनेंगे। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। चलिए फ्रेंड्स अब आगे के सवालों की चर्चा करते हैं। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है पचासी बीस पाँच एक सौ छब्बीस चौबीस छः एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन मार्क सात, ये आपके रहे ऑप्शन है ना। तो आपको दिख रहा है कि सर पचासी में पाँच का भाग जाएगा, है ना। तो अगर आप पचासी में पाँच का भाग दोगे तो सत्रह पना पचासी कितना आ जाएगा सत्रह, और सत्रह में तीन जोड़ दो तो सत्रह और तीन कितना हो जाता है बीस हो जाता है। पचासी में पाँच का भाग दिया तो आ गया सत्रह, सत्रह में तीन जोड़ा तो आ गया बीस। यहाँ पर भी एक सौ छब्बीस में छः का भाग दो तो छः दूनी बारह, छः एकम छः इक्कीस आ गया, इक्कीस और तीन चौबीस। एक सौ पचहत्तर में सात का भाग देंगे तो पच्चीस बार जाएगा, पच्चीस और तीन अट्ठाईस। तो इस संख्या में इसका भाग देना है, जो भी उत्तर आएगा उसमें तीन जोड़ना है, है ना। यहाँ पर देखो आप दो पाँच दस सत्रह क्वेश्चन मार्क सैंतीस पचास पैंसठ बयासी। तो अगर आप ध्यान से देखो तो देखो दो और तीन पाँच, दो और तीन पाँच, पाँच और पाँच दस, तीन बड़ा फिर पाँच बड़ा, दस और सात सत्रह, दस में सात जोड़ा, देखो दस में अगर अपन सात जोड़ दें तो दस और सात सत्रह, सत्रह और नौ, सत्रह और नौ छब्बीस, छब्बीस और ग्यारह सैंतीस, सैंतीस और तेरह पचास, पचास और पंद्रह पैंसठ, पैंसठ और सत्रह बयासी, बयासी, दो दो बढ़ रहे हैं, दो और तीन पाँच, पाँच और पाँच दस, दस और सात सत्रह, सत्रह और नौ छब्बीस, छब्बीस और ग्यारह सैंतीस, सैंतीस और तेरह पचास, पचास पंद्रह पैंसठ, पैंसठ सत्रह बयासी। तो ये सीरीज वाला क्वेश्चन है जिसको इन्होंने बॉक्स में लिख दिया है, है ना। एक सौ बीस कैसे आएगा, तुरंत दिमाग लगाओ, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में से एक घटा तो कितना आ गया एक सौ बीस, है ना। सात का वर्ग उनचास, उनचास में से दो का वर्ग किया तो चार, उनचास में से चार गया पैंतालीस, पाँच का वर्ग पच्चीस, तीन का वर्ग नौ, पच्चीस में से नौ गया तो सोलह। तो देखो वर्ग का कितना बड़ा रूल है। ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, एक का वर्ग एक, एक सौ इक्कीस में से एक गया कितना आ गया एक सौ बीस, सात का वर्ग उनचास, दो का वर्ग चार, उनचास में से चार गया आ गया पैंतालीस, पाँच का वर्ग पच्चीस, पच्चीस में से तीन गया पच्चीस में से सॉरी पाँच का वर्ग पच्चीस, तीन का वर्ग नौ, पच्चीस में से नौ गया कितना आ गया सोलह, है ना। फिर आप यहाँ पर देखो, देखो पाँच का वर्ग पच्चीस, पाँच का वर्ग पच्चीस, दो का वर्ग चार, आठ का वर्ग चौंसठ, है ना, आठ का वर्ग चौंसठ, पाँच का वर्ग पच्चीस, दो का वर्ग चार, तो एक के सामने क्या आएगा, एक का वर्ग, एक का वर्ग आपका आंसर हो जाएगा, सॉरी एक का वर्ग हो जाएगा एक, एक का वर्ग दो नहीं, आठ का वर्ग चौंसठ, पाँच का वर्ग पच्चीस, दो का वर्ग चार, तो एक का वर्ग एक। अब इस क्वेश्चन को देखिए तो देखो चार के सामने तो उनसठ है, पंद्रह के सामने तो ये ऐसा नहीं होगा, तो चार दूनी आठ, आठ में से एक गया सात, सात दूनी चौदह, चौदह में से एक गया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस में से एक गया उनतीस, है ना, चार दूनी आठ, आठ में से एक गया सात, सात दूनी चौदह, चौदह में एक जुड़ा पंद्रह, एक बार घटा एक बार जुड़ा, फिर घटा, उनतीस दूनी अंठावन, अंठावन में एक जुड़ा उनसठ, उनसठ दूनी एक सौ अठारह, एक माइनस किया तो एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह दूनी दो सौ चौंतीस, एक प्लस किया तो दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस दूनी चार सौ सत्तर, एक माइनस किया तो चार सौ उनहत्तर is the right answer. Into two minus one into two ऐसे करके, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह पाँच दो छः एक सौ नौ सत्रह इक्यावन अड़तालीस तेरह क्वेश्चन मार्क। इसको कैसे डील करेंगे? सोलह दूनी बत्तीस, छः पंचे तीस, बत्तीस और तीस बासठ हो जाएगा, है ना। सोलह में से पाँच गए ग्यारह, छः में से दो गए चार, ग्यारह चौको चवालीस हो जाएगा। इन दोनों को माइनस करो, सोलह में से छः गया तो आ गया दस, है ना, पाँच में से दो गया तो आ गया तीन, है ना, लिखा है एक सौ नौ, तो दस का वर्ग सौ और तीन का वर्ग नौ, एक सौ नौ ऐसे करेंगे। तो ध्यान से देखना, सत्रह में से तेरह गया तो आ गया चार, इक्यावन में से अड़तालीस गया तो आ गया तीन, है ना। तो चार का वर्ग किया तो सोलह और तीन का वर्ग किया तो नौ, और सोलह और नौ कितना आ जाएगा पच्चीस। तो बहुत ही दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन है, आपकी पूरी प्रैक्टिस हो जाती है इनको करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आ रहा है देखो छप्पन पंद्रह बाईस आठ इकतालीस, छप्पन में पंद्रह जोड़ो क्या आ रहा है छः पाँच ग्यारह की एक, पाँच और एक छः और एक सात इकहत्तर, बाईस में आठ जोड़ो तो कितना आ रहा है इकतीस, दोनों को माइनस करो, एक में से एक गया बाईस और आठ तीस होता है, सॉरी एक में से जीरो गया एक, सात में से तीन गया चार, तो कितना आ गया इकतालीस। यहाँ पर देखो चौंतीस और ग्यारह, <clears throat> चार में एक जोड़ा पाँच, तीन में एक जोड़ा पैंतालीस और चौदह और छः बीस, पैंतालीस में से बीस माइनस किया तो कितना आ गया पच्चीस। यहाँ पर आप देखो एक बॉक्स सा बना हुआ है, अब यहाँ पर ये यहाँ पर क्वेश्चन मार्क बना हुआ है, ये यहाँ पर क्या है क्वेश्चन मार्क। तो अब आप ध्यान से देखना, तीन दूनी छः और एक सात, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह। हाँ, कुछ मिलता जुलता समझ में आ रहा है। सात का डबल चौदह, चौदह और एक पंद्रह, तीन का डबल छः, छः और एक सात, पाँच का डबल दस, दस और एक ग्यारह, तो यहाँ पर हो जाएगा दो का डबल चार, चार और एक पाँच। ध्यान से देखिए, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, दो तीन दूनी छः और एक सात, तो दो का डबल होना चाहिए चार और एक पाँच, तो पाँच इसका आंसर होगा, पाँच ऑप्शन में है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए। बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आप लोगों को ज़रूर एग्जाम में दो तीन नंबर आपके बढ़ेंगे। मैं telegram channel में अपनी लिंक शेयर कर दूंगा, सॉरी मैं अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में telegram channel की लिंक शेयर कर दूंगा, तो आप मेरे telegram channel से जुड़ जाना। और मैं playlist भी शेयर कर दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, तो आप मेरे Geometry की playlist देख सकते हो और number series की playlist देख सकते हैं। उम्मीद है आप वीडियो को शेयर करेंगे और वीडियो को पसंद, वीडियो पसंद आया है। और अगर आप चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।